नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। लोकसभा चुनाव 2024 में 400 पार के नारे को साकार करने के लिए BJP लगातार रणनीति तैयार कर रही है और इसी कड़ी में Andhra Pradesh से बड़ी खबर है। Andhra Pradesh में BJP और TDP के बीच सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय हो गया है, यानी वहां पर BJP, TDP और साथ ही जेएसपी का गठबंधन जो है वो तय हो गया है। सीट शेयरिंग के फॉर्मूले पर भी बातचीत जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के साथ हो चुकी है और जो बड़ी जानकारी सामने आ रही है वो ये कि दरअसल छह सीटों पर वहां BJP चुनाव लड़ने जा रही है, जबकि जबकि जेएसपी दो सीटों पर और साथ ही TDP जो है वो सत्रह सीटों पर Andhra Pradesh में लोकसभा का चुनाव लड़ेगी। तो ये सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है जो Andhra Pradesh में निकाला गया है। जिस तरीके से लगातार ये खबरें चल रही थी कि एक बार फिर से जो NDA के पुराने साथी रहे हैं उन्हें जोड़ने की कवायद तेज है, चूंकि चार सौ पार का नारा प्रधानमंत्री ने दिया है, लेकिन इस नारे को साकार करने के लिए दक्षिण के जो राज्य हैं वहां पर कहीं ना कहीं अपनी रणनीति मजबूत BJP को करनी होगी। और अब BJP की जो पुरानी साथी रही है TDP, उसे एक बार फिर से साथ लाया गया है और ये सीट शेयरिंग का फॉर्मूला निकला है, जहां पर BJP छह सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है। इसके अलावा TDP जो है वो सत्रह लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी और साथ ही pawan kalyan की पार्टी को दो सीटें मिली है। तो ये फॉर्मूला लोकसभा चुनाव के लिए Andhra Pradesh में तय हुआ है। BJP और TDP की डील फाइनल हो चुकी है। जिस तरीके से केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah से Chandrababu Naidu की मुलाकात हुई है, बताया यह जा रहा है कि पिछले तीन दिन से Chandrababu Naidu जो हैं वो दरअसल दिल्ली में ही मौजूद हैं। इसके अलावा pawan kalyan से भी केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने मुलाकात की है। BJP और जेएसपी की डील हो चुकी थी, वो NDA में शामिल हो चुकी थे, लेकिन इसके बाद अब TDP से भी बातचीत होने के बाद ये सीट शेयरिंग का फॉर्मूला निकाला गया है। इसके अलावा बात की जाए वहां पर विधानसभा चुनाव की, तो विधानसभा चुनावों के लिए भी ये गठबंधन जो है तैयार Andhra Pradesh में हो चुका है। तो ये बड़ी जानकारी Andhra Pradesh में है। वहीं पर बात अगर उड़ीसा की की जाए तो बीजेडी के साथ भी लगातार गठबंधन को लेकर चर्चा जारी है। तो फिलहाल Andhra Pradesh से ये बड़ी खबर है, जहां लोकसभा सीटों के लिए BJP TDP और साथ ही जनसेना ने गठबंधन कर लिया है। NDA में ये पार्टियां शामिल हो चुकी हैं और कहीं ना कहीं विपक्ष के लिए ये बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि दक्षिण भारत में भी BJP खुद को मजबूत करने के लिए लगातार रणनीति तैयार कर रही है और इसी कड़ी में BJP ने TDP के साथ ये समझौता किया है। Chandrababu Naidu की पार्टी के साथ ये बातचीत जो है वो दरअसल BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के घर पर बातचीत हुई है, जिसके बाद ये सीट शेयरिंग का फॉर्मूला निकाला गया है और इसके बाद ही ये गठबंधन का ऐलान दोनों ही पार्टियों के जरिए किया गया है। तो जिस तरीके से BJP और साथ ही TDP का ये गठबंधन तय हुआ है, इसके बाद अब लगातार जो सीटों को लेकर चर्चा हो रही है, जिस तरीके से ये 25 लोकसभा सीटें Andhra Pradesh में हैं और जनसेना के खाते में दो सीटें गई हैं, दो सीटों पर वह चुनाव लड़ेगी, लेकिन BJP जिन सीटों पर अपना दावा उन्होंने रखा है, जिन सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है, उसमें राजमुंद्री एक सीट है। इसके अलावा नरसापुरम, विजाग, विजयवाड़ा, हिंदूपुर और अराकू सीट जो है वो शामिल है, जहां पर BJP जो है चुनाव लड़ेगी। दूसरी तरफ तेलुगु देशम, राजमुंद्री, तिरुपति, राजमपेट और अराकू देने के पक्ष में है। इस तरीके की खबरें सामने आ रही थी, लेकिन आखिरकार जो है सीटों पर फैसला हो चुका है। जिस तरीके से लगातार दक्षिण भारत में BJP को जीतने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है, जिस तरीके से वहां के जो कहीं ना कहीं ओपिनियन पोल अगर कहा जाए, जो आंकड़े हैं वो दरअसल BJP के पक्ष में नहीं आ रहे हैं। उन तमाम चीजों को देखते हुए और 400 पार का नारा BJP ने दिया है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं इन राज्यों में खुद को कैसे मजबूत किया जाए, कैसे अपने पुराने साथियों को एक बार फिर से इकट्ठा किया जाए, इसको लेकर BJP की कोशिश जो है वो लगातार जारी है। और इसी कड़ी में BJP ने दरअसल तेलुगु देशम पार्टी के साथ ये गठबंधन किया है। ये अपने आप में गठबंधन काफी ज्यादा अहम है। हालांकि 2019 में ये गठबंधन टूट गया था। तेलुगु देशम पार्टी जो है वो पहले NDA का हिस्सा थी, लेकिन एक बार फिर से 2024 लोकसभा चुनाव में अब तेलुगु देशम का साथ जो है वो BJP को मिला है। और न सिर्फ लोकसभा चुनाव के लिए बल्कि इसी साल 2024 में ही जो विधानसभा चुनाव Andhra Pradesh में होने जा रहे हैं उसके लिए भी दरअसल BJP के साथ ही तेलुगु देशम पार्टी चुनाव लड़ेगी। हालांकि कुछ उम्मीदवारों को लेकर, कुछ सीटों को लेकर कुछ मतभेद जरूर है, लेकिन ये खबर पक्की है कि दोनों जो है एक साथ चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी खबर है। अगर दक्षिण की बात की जाए कि Andhra Pradesh में BJP, TDP और साथ ही जो जनसेना है उसका गठबंधन हुआ है, जो कि विपक्ष के लिए और खासतौर पर जगन मोहन रेड्डी की पार्टी वाईएसआरसीपी के लिए ये बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। हालांकि वो लगातार ये कह रहे हैं कि जीत उनकी होगी, उनके खाते में ज्यादा सीटें आएंगी। लेकिन इन सब के बीच ये जो गठबंधन हुआ है, ये जो जनसेना और साथ ही TDP NDA में शामिल हुई है, ये क्या कुछ कमाल जो है Andhra Pradesh में दिखाएगी या दक्षिण में आ, क्या कुछ BJP को फायदा इससे होगा, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल कहीं ना कहीं ये बड़ी खबर है कि 25 लोकसभा सीटें जिसके लिए ये सीट शेयरिंग का फॉर्मूला Amit Shah के घर पर निकल चुका है। TDP के खाते में 17 सीटें, जहां वो 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, BJP 6 सीटों पर और जनसेना 2 सीटों पर चुनाव लड़ेगी और जगन मोहन रेड्डी इससे मुकाबला करेगी। ये गठबंधन फिलहाल फाइनल हो चुका है। तो जो राजनीतिक विश्लेषक हैं उनका यही कहना है कि ये जो गठबंधन है ये BJP को दक्षिण भारत में एक बहुत बड़ा फायदा पहुंचा सकता है। इस तरह की जानकारी लगातार सामने आ रही है। हालांकि 2019 में मैं आपको बता दूं कि जो TDP के साथ गठबंधन था BJP का, वो टूटा था और एक बार फिर से ये गठबंधन बना है, तो जाहिर तौर पर ये BJP की ताकत को बढ़ाएगा और दक्षिण भारत में BJP को मजबूत करेगा, ऐसी उम्मीद जाहिर की गई है। और क्या कुछ TDP के नेताओं का कहना है इस बारे में सुनिए।
BJP అగ్రనాయకత్వం నుంచి పిలుపు వచ్చింది. సమావేశం Chandrababu Naidu గారు, pawan kalyan గారు, Amit Shah గారితో, నడ్డా గారితో సమావేశం అయ్యారు. సమావేశం అయిన తరిమిలా వాళ్ళ చర్చల్లో మూడు పార్టీలు అలయన్స్కి పోవాలని చెప్పి డిసైడ్ చేశారు. పొత్తు కుదిరింది. పొత్తు ప్రకారం మూడు పార్టీలు కలిపి they will issue joint statement today. Andhra Pradesh లో ఈ మూడు పార్టీలు కలిసి ఇరవై ఇరవై నాలుగు ఎలక్షన్లో కలిసి పోటీ చేస్తున్నాయి. ఆ విషయం వరకు మూడు పార్టీలు కలిసి అండర్స్టాండింగ్కి వచ్చారు, అంగీకరించారు. ముగ్గురు కలిసి స్టేట్మెంట్ ఇష్యూ చేస్తారు. దానికి, ఆ, ఎన్నికల్లో ఎటువంటి గందరగోళం లేకుండా అన్ని విషయాల్లో ఒక అండర్స్టాండింగ్కి వచ్చి కంటెస్ట్ చేయటానికి నిర్ణయించుకున్నారు. ఏ విషయంలోనూ కూడా కన్ఫ్యూజన్ లేదు.
అంటే ఎన్ని సీట్లలో ఉండే అవకాశం ఉంటుంది సార్?
అదే సీ- సీట్లు కూడా అన్నీ కూడా వాళ్ళు మాట్లాడుకున్నారు. మళ్ళీ వాళ్ళు ఒక అండర్స్టాండింగ్కి వస్తున్నారు. ఈ రోజు వరకు పొత్తు NDA తో చేరటం, పొత్తు పెట్టుకుని ఎన్నికల్లో పోటీ చేయటం, ముగ్గురు కలిసి పోటీ చేయటం అనేటటువంటిది ఫైనలైజ్ చేయటం, దాని మీద ఫర్దర్గా NDA లో మేము చేరిన తర్వాత ఫర్దర్గా మీటింగ్స్ పెట్టుకుని అన్నీ కూడా ఫైనలైజ్ చేస్తాం.
చేస్తాం.
तो फिलहाल ये Andhra Pradesh से जो बड़ी खबर है कि आज TDP और BJP का गठबंधन हुआ है, लेकिन ये गठबंधन विपक्ष पर कितना भारी पड़ने वाला है ये आने वाले वक्त में जब चुनाव होगा इन 25 लोकसभा सीटों पर तो जाहिर तौर पर उस पर स्पष्ट हो जाएगा। लेकिन इसके बाद वहां पर विधानसभा चुनाव भी है और विधानसभा चुनाव में ये गठबंधन क्या कमाल दिखाएगा ये भी देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।